वो एक्सप्रेस वे की बात हो, चाहे वो हाईवे की बात हो, या दिल्ली के अंदर यमुना नदी की सफाई की बात हो, हर मोर्चे पर दिल्ली के अंदर भी केंद्र सरकार की ओर से बहुत सारे विकास काम किए गए। यूँ तो मैं अगर बात करूँ तो शायद प्रेस कॉन्फ्रेंस तो क्या पूरा दिन इसके लिए कम पड़ेगा, लेकिन मैं इतना ज़रूर बताना चाहता हूँ, दिल्ली की लाइफलाइन यमुना है और यमुना सफाई के लिए मोदी सरकार ने बहुत बड़ा कदम उठाया है। जो नमामि गंगे परियोजना थी उसमें पहले चरण में जो गंगा सफाई का मिशन लिया, और जब यमुना जी की बात हुई तो आप सबको पता है कि दिल्ली में यमुना सफाई और यमुना के अंदर जो प्रदूषण है उसको साफ करने की जिम्मेदारी दिल्ली सरकार की है। दिल्ली सरकार से कम्युनिकेशन किया, लेकिन दिल्ली सरकार ने हाथ खड़े कर दिए। मोदी सरकार ने 2419 करोड़ रुपया उनको दिए, बोले दिल्ली के अंदर जहां जहां एसटीपी प्लांट है, जहां जहां नाले गिरते हैं, इंडस्ट्री का गंदा केमिकल युक्त तो पानी गिरता है, कचरा गिरता है, वहां वहां पर एसटीपी प्लांट लगने चाहिए पानी को साफ करने के लिए। दिल्ली सरकार ने 29 महीने लगा दिए उसको टेंडर करने में। जब केंद्रीय जल शक्ति मंत्रालय के द्वारा बहुत तीव्र गति से फॉलोअप हुआ, तब जाकर वो टेंडर हुए। और मैं यहाँ कहना चाहता हूँ कि जो 22 किलोमीटर लंबी यमुना है, जो पूरी यमुना की लंबाई की 2 परसेंट है, जिसमें दिल्ली के अंदर 80 परसेंट पोल्यूशन पूरी यमुना का दिल्ली में आता है, और दिल्ली सरकार पिछले साढ़े सात साल से उस पर कुछ काम नहीं कर रही थी। तो अब जाकर ओखला के अंदर बहुत बड़ा एसटीपी प्लांट लगा, एशिया का सबसे बड़ा एसटीपी प्लांट लगा है।